Hello everybody, welcome back to Niravi Law Classes. मैं रविकांत जायसवाल। आज हम लोग डिस्कस करेंगे CrpC का chapter 14, जो डील करता है कार्यवाही शुरू करने के लिए जो भी उससे अपे-, अपेक्षित शर्तें होती है, जो कंडीशन होता है किसी भी प्रकार का कार्यवाही स्टार्ट करने से पहले, वो इस चैप्टर के बारे में हम लोग सीखेंगे। इसका section 190 से 195 तक हम लोग डिस्कस करेंगे। अगर आप हेडफोन नहीं लगाए हैं तो हेडफोन लगा लीजिए ताकि हमारी आवाज़ आप तक आसानी से पहुंच सके। section 190 मजिस्ट्रेट द्वारा अपराधों का संज्ञान। section 190 जो है आपका cognizance of offences by magistrate. तो इस सेक्शन के अंदर मजिस्ट्रेट अपराधों का संज्ञान लेता है। जब मजिस्ट्रेट मामलों को संज्ञान में लेता है तो यह समझा जाता है कि मजिस्ट्रेट ने उस केस में अपना माइंड लगा दिया है, मतलब अब मजिस्ट्रेट इस प्रोसेस को आगे बढ़ाएगा। वह पुलिस को एक सौ छप्पन तीन के तहत जांच करने को बोल सकता है और फिर रिपोर्ट देखने के बाद लगता है कि ग्राउंड बनता है तो प्रोसेस को आगे बढ़ाया जा सकता है। इसी को कहते हैं संज्ञान लेना। कोई भी डायरेक्टली सीधे मजिस्ट्रेट को कंप्लेन करता है और मजिस्ट्रेट संज्ञान लेता है तो यहाँ सेक्शन 200 से 203 कंप्लेन टू मजिस्ट्रेट लागू हो जाता है। अगर वो डायरेक्ट संज्ञान ले रहा है तो सेक्शन 204 में डायरेक्ट प्रोसेस इशू कर देता है, समन कर देता है। Section 190 first class magistrate and second class magistrate को पावर देता है। मतलब जो इसका section 190 है वह फर्स्ट क्लास मजिस्ट्रेट और सेकेंड क्लास मजिस्ट्रेट को पावर देता है संज्ञान लेने के लिए। सेकेंड क्लास मजिस्ट्रेट को उस केस में जिस केस में सीजेएम चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट ने उसको इस काम के लिए एम्पावर किया है, तो इसमें तीन पॉइंट दिए गए हैं जिसको मजिस्ट्रेट संज्ञान ले सकता है। पहला पॉइंट है upon receiving a complain, second point है upon receiving a police report, third point है upon information received from any person other than police officer. Magistrate चाहे तो खुद भी संज्ञान ले सकता है। यहाँ एक बात इंपॉर्टेंट है, मान लीजिए कि मजिस्ट्रेट किसी अपराध का संज्ञान लेने के लिए एम्पावर नहीं है, उसके पास ज्यूरिडिक्शन नहीं है, लेकिन उसने संज्ञान ले लिया। अगर उसने गुड फेथ में संज्ञान लिया और इसके सब सेक्शन 1 के अंतर्गत ए और बी है, अगर ए और बी के अंदर गुड फेथ में संज्ञान ले लिया, भले उसने गलती हो गई हो और उसके पास संज्ञान लेने के लिए पावर नहीं था, तो उसकी प्रोसीडिंग किसी भी स्टेज पर सेट असाइड नहीं की जाएगी।
लेकिन अगर उसने अपने आप से संज्ञान लिया या किसी अदर पर्सन के इम्पोर्टेंस पर संज्ञान लिया है, तब उसकी जो प्रोसीडिंग होगी वो वॉइड होगी। ये सेक्शन 461 के सेक्शन के मतलब 461 के सब सेक्शन के में लिखा गया है। 2011 का जो केस था Joginder Singh versus state of Punjab, state of Punjab, इस जजमेंट में सारी बातें इसी कोर्ट में बोली गई थी। सेक्शन 190 का बेस्ट एग्जांपल है ये जो केस है H S Bass versus state of union territory 1980 1980 का केस है। इसके अंतर्गत कहा गया है कि मान लीजिए मजिस्ट्रेट ने कोई कम कंप्लेन रिसीव्ड करी और मजिस्ट्रेट ने एक सौ छप्पन तीन के अंतर्गत पुलिस वाले को ऑर्डर दिया कि एफआईआर लिख के जांच करके अपनी रिपोर्ट लगाओ। पुलिस वाले ने जांच कर रिपोर्ट मजिस्ट्रेट को सौंप दिया। रिपोर्ट कब सौंपी जाती है? एक सौ तिहत्तर CrpC में हम लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। मजिस्ट्रेट पुलिस की रिपोर्ट पर बॉन्ड नहीं होता है। हो सकता है पुलिस ने जो रिपोर्ट लगाई हो उस पर कोई चार्ज न बन रहा हो, लेकिन उसके बाद भी जो मजिस्ट्रेट संज्ञान ले सकता है। रिपोर्ट रिसीव करने के बाद मजिस्ट्रेट के पास तीन ऑप्शन होता है। पहला यह होता है कि यदि पुलिस रिपोर्ट के रिपोर्ट में कोई चार्जेस नहीं बन रहा है तो मजिस्ट्रेट उस केस को वहीं पर ड्रॉप कर देगा। दूसरा, वह सेक्शन 190 के सब सेक्शन 1 बी में संज्ञान ले सकता है। क्लॉज बी मतलब पुलिस रिपोर्ट पर संज्ञान ले सकता है। अब तीसरा जो पाव, जो पावर है वो यह है कि पुलिस ने जो रिपोर्ट लगाई पुलिस उस पूरी रिपोर्ट को रिजेक्ट कर सकता है। रिजेक्ट करने रिजेक्ट करके जो कंप्लेन फाइल फाइल हुई थी, जिसके बाद में उसमें सेक्शन 156 का सब सेक्शन 3 के अंतर्गत जांच का आदेश दिया गया था, जिसमें अभी पुलिस रिपोर्ट लगा रही है। फिर वो जो पहली कंप्लेन थी उसी कंप्लेन पर वो संज्ञेय ले सकता है, वह संज्ञान ले सकता है। सेक्शन 190 सब सेक्शन 1 ए के अंतर्गत वह संज्ञान ले सकता है। तो ये था आपका सेक्शन 190। अब जो अगला सेक्शन है section 191, transfer of application of the accused. देखिए, यह कहता है कि जहां मजिस्ट्रेट ने अपने आप से किसी अपराध का संज्ञान लिया है या किसी थर्ड पार्टी की सूचना से संज्ञान लिया है, तो इस केस में जो एक्यूज्ड होगा उसने कोई सबूत लेने से पहले उसको ये बताया जाएगा कि तुम इस चीज़ के लिए हकदार हो, यदि तुम चाहो तो तुम्हारा जो यहाँ मुकदमा चल रहा है ये किसी और कोर्ट में भी चले, वहाँ इसकी इंक्वायरी हो और ट्रायल चले, तो इस केस में तुम इस चीज़ के लिए इंटर इंटाइटल्ड हो। अगर तुम यह चाहो यह केस दूसरे कोर्ट में जा सकता है। यह चीज़ एक्यूज को बताया जाएगा। अगर मान लीजिए एक्यूज कहता है कि जिस कोर्ट में संज्ञान लिया है उस कोर्ट में उसका ट्रायल न चले, तो सीजेएम उसके केस को दूसरे कोर्ट में ट्रांसफर कर देगा। लेकिन एक्यूज के पास यह राइट नहीं होगा कि वो अपने मर्जी से कोर्ट चुने कि इसमें नहीं उसमें चलना चाहिए, उसमें नहीं इसमें चलना चाहिए, तो ऐसा नहीं होगा, ऐसा राइट उसके पास नहीं होगा। यही बताया गया है सेक्शन 191 के।
अगला जो सेक्शन है section 192 making over of cases to magistrate, मतलब इसमें मामले को मजिस्ट्रेट के हवाले करना होता है। जैसे मान लीजिए सीजेएम ने किसी ऑफेंसेस का संज्ञान ले, ले लिया है। आप जानते हैं कि सीजेएम का कोर्ट बहुत बिजी होता है, वो बहुत से एडमिनिस्ट्रेटिव की चीज़ें भी देखता है, तो ऐसे कंडीशन में वो उस केस को जिसका वह संज्ञान लिया है को दूसरे कोर्ट में जो उसके सबऑर्डिनेट है उनको भेज सकता है कि वो उनका ट्रायल करे, इंक्वायरी करे। यही पावर सीजेएम किसी फर्स्ट क्लास मजिस्ट्रेट को भी दे सकता है। वो किसी भी कॉम्पिटेंट ज्यूरिसडिक्शन के पास उस केस को भेज सकता है। यही ये आपका कहता है section 192। अगला सेक्शन है section 193 जो डील करता है cognizance of offences by court of session, मतलब अपराधों का संज्ञान सेशन न्यायालय के द्वारा, सेशन न्यायालय के द्वारा अपराधों का संज्ञान करना। जनरली कोर्ट ऑफ सेशन किसी भी अपराध का संज्ञान डायरेक्टली नहीं करता, इसके कुछ अपवाद भी हैं। मजिस्ट्रेट केस को कोर्ट ऑफ सेशन के पास तब भेजते हैं जब उनको लगता है कि यह केस एक्सक्लूसिवली ट्रायलेबल है कोर्ट ऑफ सेशन द्वारा, तो सेक्शन 209 के हिसाब से उस मामले को कोर्ट ऑफ सेशन के पास भेज देता है, जिसे कोर्ट में आप सबसे पहले केस फाइल करते हैं। उस कोर्ट के पास आपका ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन होता है, जिसके पास अपीलेट ज्यूरिसडिक्शन होता है उसे कहते हैं अपीली अदालत। अगला सेक्शन है section 194 जो डील करता है additional and assistant session जज to try cases made over to them. अपर और सहायक सेशन न्यायाधीशों के हवाले किए गए मामलों पर उनके द्वारा विचारण। देखिए इसमें एडिशनल और असिस्टेंट सेशन जज जो होगा वो उन्हीं केस का ट्रायल चलाएँगे जिसको सेशन जज ने उनके पास भेजा हो, या तो हाई कोर्ट ने उन्हें बताया हो कि इस मामले को आपको ट्रायल करना है। अगला सेक्शन है section 195 जो डील करता है prosecution for contempt of lawful authority of public servant for offences against public justice and for offences relating to document given in evidence, मतलब लोक न्याय के विरुद्ध अपराधों के लिए और साक्ष्य में दिए गए दस्तावेजों से संबंधित अपराधों के लिए लोक सेवकों के विधिपूर्ण प्राधिकार के अवमान के लिए अभियोजन। तो इसका कॉन्सेप्ट हम लोग पढ़ेंगे तो समझ में आ जाएगा। अब जैसा कि जो बेसिक रूल है कि कोई भी व्यक्ति को किसी अपराध की सूचना मिली या उसको सूचना मिलती है कि कहीं अपराध हुआ है तो वो इसकी कंप्लेन करके क्रिमिनल law को मोशन में ला सकता है। जरूरी नहीं है कि जिस व्यक्ति के अगेंस्ट अपराध हो वह कंप्लेन करे, कोई भी कंप्लेन कर सकता है। यह तो एक बेसिक रूल है भाई। पर section 195 से लेकर 199 तक के सेक्शन में इसके एक्सेप्शन बताए गए हैं कि कब कोई व्यक्ति कंप्लेन नहीं कर सकता है। अब जैसे 190 में बताया गया है कि हम लोगों ने कवर किया था इसके पहले सेक्शन 190 का कि CrpC के अंतर्गत इसमें बताया गया था कि एक मजिस्ट्रेट किसी तरीके से अपराध का संज्ञान ले सकता है, वो कैसे अपराधों का संज्ञान लेगा, किस तरीके से ऑफेंसेस का कॉग्निजेंस ले सकता है। एक तो प्राइवेट कंप्लेन से, एक पुलिस रिपोर्ट से, एक खुद से भी या किसी थर्ड आदमी की बातों से ऑफेंसेस का कॉग्निजेंस ले सकता है। लेकिन जब भी किसी मजिस्ट्रेट के पास कोई कंप्लेन आती है तो ये उसकी ड्यूटी है कि वो इस चीज़ का प्रिकॉशन ले, इस चीज़ के ऊपर ध्यान दे कि कहीं उसका अपराधी की संज्ञान के लिए वो बाढ़ तो नहीं है, मतलब मनाही तो नहीं है उसको। सेक्शन 195 द्वारा मतलब कहीं सेक्शन 195 द्वारा मजिस्ट्रेट को रोका तो नहीं गया है अपराध का संज्ञान लेने के लिए। हो, ऐसा भी तो हो सकता है कि सेक्शन 195 के तहत वह उस पर एक्शन लेने के लिए बार्ड हो। अब सेक्शन 195 में कुछ ऑफेंसेस बताए गए हैं जिसमें मजिस्ट्रेट डायरेक्ट संज्ञान नहीं ले सकता है, जिसको जानना हमको बहुत जरूरी है, जिसको हम लोग तीन कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं। पहली कैटेगरी, पहली कैटेगरी के वो ऑफेंसेस जो किसी पब्लिक सर्वेंट के अगेंस्ट होते हैं। अब ये ipc के सेक्शन 21 में बताए गए हैं कि पब्लिक सर्वेंट कौन होता है, यानी लोक सेवक कौन होता है। अब सेक्शन 172 से लेकर 188, 188 तक जो ऑफेंसेस है वो पब्लिक सर्वेंट और lawful authority of public servant के अगेंस्ट होता है। अगर उनके अंदर के कोई ऑफेंसेस हैं जिसे किसी पब्लिक सर्वेंट के अगेंस्ट किया है किसी व्यक्ति ने, तो कोई भी मजिस्ट्रेट उसका संज्ञान नहीं ले सकता अनलेस जब तक कि जो प्रोसीजर बताया गया है सेक्शन 195 के अंतर्गत। अब सेक्शन 172 से 188 के अंदर किसी भी तरीके के ऑफेंसेस हैं, जैसे मान लीजिए किसी को नोटिस भेजी गई है लॉफुल अथॉरिटी ने, पब्लिक सर्वेंट ने कोई समन भेजा है, वो नहीं हाजिर हुए, या कोई एब्सकॉन्ड कर रहा है, मतलब अपने आप को बचा रहा है समन से, या कोई व्यक्ति पब्लिक सर्वेंट के कार्य में बाधा डाल रहा है, या मान लीजिए कि पब्लिक सर्वेंट किसी को ऑथ दिला रहा है, शपथ दिला रहा है, लेकिन वह ले नहीं रहा है। अगर ये सारे ऑफेंसेस होते हैं तो पब्लिक सर्वेंट के अगेंस्ट, तो पब्लिक सर्वेंट क्या करेगा उस केस में? सेक्शन 195 बताता है कि इस केस में सिर्फ पब्लिक सर्वेंट ही उसकी कंप्लेन कर सकता है, कोई भी प्राइवेट आदमी उसकी कंप्लेन नहीं कर सकता है। जैसे फॉर एग्जांपल यदि मेरा कोई पड़ोसी है, मैं अपने पड़ोसी से बहुत नफरत करता हूँ या फिर उसका मेरा कोई दुश्मनी चल रहा है, किसी भी चीज़ को लेकर कोई विवाद चल रहा है, तो उसको किसी पब्लिक सर्वेंट ने समन भेजा हाजिर होने के लिए। अब ये उसके और पब्लिक सर्वेंट के बीच की बात है, वो नहीं हाजिर हुआ पब्लिक सर्वेंट के सामने मेरा पड़ोसी, अब यहाँ मुझे खुन्नस चढ़ गई, मैंने सोचा कि यार ये तो नहीं हाजिर हुआ, लेकिन मैं इसे दौड़ाना चाहता हूँ, मैं इसको और परेशान करना चाहता हूँ। अब मैं जाकर इस बात की कंप्लेन कर दूँ कि अब उस, उसने पब्लिक सर्वेंट का कहना नहीं माना, न तो पब्लिक सर्वेंट से मतलब है उसका हमसे क्या लेना देना, मैं तो कुछ हूँ ही नहीं, मैं क्यों जाकर कंप्लेन करूं। तो इसी चीज़ को ध्यान में रखकर ऐसा बनाया गया है कि ताकि कोई भी प्राइवेट पर्सन उसमें अपना जीलियस या फिर खुन्नस किसी प्रकार का अपना दुश्मनी न निकाल ले या कोई रिवेंज न निकाले इसका इस्तेमाल करके। लेकिन जब वो पब्लिक सर्वेंट जिसको वो कहना नहीं मान रहा है, या जिसका वो सबऑर्डिनेट है वो इसको लिखित तौर पर कंप्लेन के तहत उसे कोर्ट में दे देगा, तभी कोर्ट उसका संज्ञान ले सकता है। यह पहली कैटेगरी हो गई। अब पब्लिक सर्वेंट में बहुत सारी अथॉरिटी होती है, बहुत सारे एजेंसी होते हैं, जैसे एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट होते हैं जो क्वासी जुडिशियल फंक्शन को एक्सरसाइज करते हैं, या हो सकता है कि कोई मजिस्ट्रेट हो, कोर्ट हो या जज हो, ऐसे बहुत सारे पब्लिक सर्वेंट के अंतर्गत आते हैं जिनका पब्लिक कहना ना माने। यह पहली कैटेगरी हो गई। अब दूसरी कैटेगरी की बात आती है, जैसे कि वो लोग जो फॉल्स एविडेंस देते हैं, गलत प्रमाण देते हैं या एविडेंस को फैब्रिकेट करते हैं, जो section 193 से लेकर 196 तक दिया गया है, और भी ऑफेंसेस उसके अंतर्गत दिए गए हैं। section 195 के अंतर्गत जैसे 199, 200, 205 से लेकर 211 तक बहुत से सेक्शन दिए गए हैं। तो अगर उनसे जुड़ा हुआ कोई अपराध होता है, यानी मान लीजिए कि कोर्ट में कोई अपीयर होता है, कोई झूठी गवाही दे दिया, कोई एविडेंस को फैब्रिकेट कर दिया, कोर्ट के अंतर्गत बोला गया कि उसे सच बोलना है, उसे पता था फिर भी उसने झूठ बोल दिया, कोर्ट के अंदर जो भी चीज़, जो भी फॉल्स एविडेंस इस्तेमाल करता है, फैब्रिकेट करता है, वो कोर्ट की प्रक्रिया में इस्तेमाल किया गया हो तभी इसकी कंप्लेन हो सकती है। कोर्ट की प्रक्रिया में होना चाहिए, ये कोर्ट के बाहर अगर इस्तेमाल हुई है तब तो आप प्राइवेट कंप्लेन कर सकते हैं। भाई जैसे section 195 का बात तभी तो आएगा इस सेक्शन में जो दिए गए हैं 193 से लेके 196, 199, सेक्शन 200, 205 से लेके 211, इनसे आप प्राइवेट कंप्लेन उस वक्त नहीं कर सकते हैं अगर किसी व्यक्ति ने किसी कोर्ट के अंतर्गत फॉल्स एविडेंस दिया है, मतलब प्राइवेट कंप्लेन आप नहीं कर सकते। देखिए केस था, मद्रास हाई कोर्ट का केस था, एक व्यक्ति जो अभियुक्त था उसने एक लड़की को किडनैप करके रखा था, तो मद्रास हाई कोर्ट ने उसे कहा कि उस लड़की को पेश करो कोर्ट के सामने, तो उसने किसी और दूसरे लड़की को वैसा ही बनाकर सिखा पढ़ाकर उसको कोर्ट में पेश कर दिया। जब उसने मद्रास हाई कोर्ट ने देखा तो उसको समझ में आ गया कि ये सब्स्टिट्यूट की गई है, मतलब किसी का और की जगह किसी और को यहाँ पे लाया गया है। ये सिखा पढ़ाकर तो मद्रास हाई कोर्ट ने इसकी कंप्लेन की, क्योंकि वो अपने एविडेंस से कोर्ट को मिसलीड कर रहा था। अगर वहाँ कोई व्यक्ति बैठा है, वो देखता है कि एक्यूज फॉल्स एविडेंस दिया और भागे भागे जाकर मजिस्ट्रेट को कंप्लेन करता है, तो मजिस्ट्रेट इस बात का संज्ञान नहीं लेगा, वो section 195 द्वारा बार्ड है। अब तीसरी कैटेगरी आती है section 195 के अंतर्गत कि कोई व्यक्ति फर्जी दस्तावेज बना लेता है, किसी ज़मीन या महंगे मकान को दिखा के दिखा देता है कि मेरा है, फॉर्जरी जालसाजी करता है, चार सौ तिरसठ, चार सौ इकहत्तर बहुत से सेक्शन इसके अंतर्गत बताए गए हैं। अब अगर वे कागजात कागजात कोर्ट की प्रोसीडिंग में एज ए एविडेंस इस्तेमाल कर दिया हो तो इस सेक्शन के अंतर्गत बताए गए एविडेंस हो चुके हैं। अगर अब अगर कोर्ट ने उनकी कंप्लेन कर दिया तो मजिस्ट्रेट जो होगा वो उसकी कॉग्निजेंस ले सकता है। अब यहाँ एक बात ध्यान रखना होगा कि जो कोर्ट होगा जहाँ उसने दस्तावेज दिया है, जहाँ पर कागजात कागजात पे, आ, पेश किए हैं, फर्जी फॉल्स एविडेंस दिया है, वो कोर्ट जो होगा वो चाहे तो खुद से सु मोटो कंप्लेन फाइल कर सकता है, या जो व्यक्ति उस मुकदमे के अंतर्गत होगा, जैसे मैं हूँ या मेरे खिलाफ किसी ने फर्जी कागजात पेश किए हैं जिसे मैं जानता हूँ कि वे झूठ बोल रहा है, तो मैं भी धारा 340 के अंतर्गत इसकी एप्लीकेशन दे सकता हूँ। कोर्ट सुमोटो भी कर सकती है, खुद से कंप्लेन भी कर सकती है। सुमोटो का मतलब खुद से संज्ञान लेना, या मेरे एप्लीकेशन से भी कंप्लेन हो सकता है। सेक्शन 195 का सब सेक्शन 2, इसमें बताया गया है कि जो क्लॉज 1 है, जहां कोई पब्लिक सर्वेंट कंप्लेन करता है जिसके अगेंस्ट ऑफेंसेस हुआ है, जिसका कहना नहीं माना है, जिसके, जिसको ओबीडियंस नहीं किया है किसी व्यक्ति ने, तो अगर जिसका वो सब ऑर्डिनेट है उसका कोई सुपीरियर ऑफिसर अगर वो उस कोर्ट में ये बात भेज दे कि मैं विड्रॉल करना चाहता हूँ कंप्लेन, तो वो कंप्लेन विड्रॉल हो सकती है। तो ये आप लोगों ने सीखा, सारे जितने भी सेक्शन थे ये सारे सेक्शन इस चैप्टर के सारे इंपॉर्टेंट सेक्शन थे, इसीलिए मैंने और भी सेक्शन को कवर नहीं किया। अगर आपको लगता है कि कुछ और भी सेक्शंस आपको पढ़ने हैं किसी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, या आप उस पर कुछ और डिटेल जानना चाहते हैं आप, तो हमारे कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट कर सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं कि हमसे लाइव बातें करना किसी प्रकार का डाउट से, तो आप हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर लें, ताकि हम लोग जब लाइव।